आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, हमारा क्वेश्चन है, ये जो फर्स्ट यहाँ से लेकर यहाँ तक पार्ट है, this is just an explanation to how to solve this question. तो एक बार हम क्वेश्चन रीड करते हैं और फिर बाद में हम सॉल्व करते करते देखेंगे कि ये एक्सप्लेनेशन क्या दी गई है। क्वेश्चन है, the area of ellipse enclosed by x is equal to a cos t, y is equal to b sin t and t lies between 0 to 2 pi। ठीक है, तो अब हम एक बार सॉल्व करने का ट्राई करते हैं, फिर देखते हैं कि ये एक्सप्लेनेशन है क्या। तो हमें एक ellipse दिया गया है जिसमें x क्या है, a cos t and y क्या है, b sin t, और t कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रहा है, 0 से लेकर 2 पाई तक। ओके, अगर अब हम एक ellipse कंसिडर करें तो ellipse कुछ इस टाइप का होगा। ओके, ellipse कुछ इस टाइप का होगा, तो यानी कि ये जो है सिमेट्रिक है along y axis as well as along x axis। तो अगर हम अपर पार्ट का एरिया निकाल लें तो वो डबल ही हो जाएगा पूरे ellipse का एरिया। ठीक है, अपर पार्ट का एरिया क्या है, आधा है ellipse के एरिया से, तो यानी अपर पार्ट का निकाल के डबल कर देंगे तो ellipse का एरिया आ जाएगा। ओके, तो अब अपर पार्ट का निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, एंगल हमारा 0 और यहाँ पे एंगल क्या हो जाएगा, पाई, यानी t is equal to pi and t is equal to 0। ठीक है, तो यानी लिमिट्स हमारी क्या हो गई, 0 और पाई। तो अब हम देखते हैं कि एरिया क्या हो जाएगा, area will be equal to 2 pi से लेकर 0 तक, तो पाई से लेकर 0 y dx यही लिखते हैं हम। तो y क्या हो जाएगा, 2 पाई 0, y क्या है, b sin t, और dx, dx यानी इसका derivative with respect to x। अब इसका डेरिवेटिव करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x तो ये क्या आएगा, 1 is equal to minus a sine t d t by d x। तो यानी dx किसके बराबर हो गया, minus a sine t d t के। ओके, तो इसकी वैल्यू पुट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, minus a sine t d t। अब देखिए ये जो हमें एक्सप्लेनेशन गिवन थी वो क्या थी कि minus of alpha integral alpha beta minus integral alpha beta y t x dash t d t, और वही हमने यूज किया है y t minus x dash d t. Okay, और इंटीग्रल हमारा पाई टू 0 है, और ये जो alpha beta है यहाँ पे they are the values of the parameter t, और ये जो है हमारे पाई और 0 वो हमारी वैल्यूज ऑफ parameter t है। ठीक है, क्योंकि पाई से लेकर 0 तक हमने टी लिया है, तो यही हम एक्सप्लेनेशन यूज करें। अगर हम टूवर्ड्स वाई एक्सिस कंसिडर करते, ये तो हमने area towards x axis consider किया था, अगर हम ये वाला एरिया कंसिडर करते ये वाला, तो हम क्या लेते, लिमिट्स हम x dy करते, यहाँ पे हम क्या करते इंटीग्रल x dy, और वो क्या किसके इक्विवेलेंट होता, इसके इक्विवेलेंट हो जाता, ठीक है। और अगर आप अब इन दोनों को ऐड या सब्ट्रैक्ट कुछ भी कर देंगे तो ये चीज़ बन जाएगी। तो यानी जो हमारी एक्सप्लेनेशन है that is matching with the solution. Okay, तो अब इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, minus two a b integral pi to zero sine square t d t. Okay, अब देखिए हम जानते हैं कि integral a to b f of x d x किसके बराबर होता है, minus integral b to a f of x d x के, यानी कि लिमिट्स क्या हो गई, इंटरचेंज हो गई, तो साइन क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, तो यहाँ पे भी साइन हमारा पॉजिटिव हो जाएगा और हमारी लिमिट्स क्या हो जाएंगी, जीरो से लेकर पाई तक sine square t d t. Okay, अब कॉस स्क्वायर थीटा क्या होता है, वो कॉस टू थीटा क्या होता है, cos square theta minus sine square theta. अब कॉस स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं one minus sine square theta minus sine square theta, तो ये क्या बन गया, one minus two sine square theta बराबर कॉस टू थीटा। तो यानी साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, one minus cos two theta upon two is equal to sine square theta. ठीक है, ये आ जाएगी हमारी वैल्यू। तो यानी साइन स्क्वायर टी क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर टी हो जाएगा in zero to pi one minus cos two t upon two d t. ठीक है, अब टू से टू कैंसिल हो गया, तो ये क्या बचा, a b integral zero to pi one minus cos two t d t. तो ये क्या हो जाएगा, a b t minus sine two t upon two limits zero to pi. अब लिमिट्स कैसे पुट होती हैं, upper limit minus lower limit, तो ये क्या हो जाएगा, ए बी पहले pi minus sine two pi upon two minus zero plus zero, क्योंकि साइन जीरो जीरो ही होता है। अब साइन टू पाई भी जीरो होता है, तो हमारे पास क्या बचा, सिर्फ पाई ए बी, और यही हमारा आंसर है, area of ellipse pi a b है। ओके, तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमारा option two is correct. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।